नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VH news में और मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। दोस्तों, आपको teera kamat तो याद ही होगी जो एस एम ए वन बीमारी से ग्रसित थी और अब एक और इससे मिलता जुलता मामला सामने आया है, जहां बिलासपुर में रहने वाली एक 15 साल की लड़की जो बेहद रेयर बीमारी से पीड़ित है और इस बीमारी का नाम Gaucher type 1 बीमारी है। और अब लड़की की ज़िंदगी बचाने के लिए उसे हर महीने 20 लाख के इंजेक्शन की दो डोज लग रही है और लड़की को अब तक चार करोड़ अस्सी लाख के अड़तालीस इंजेक्शन मिल चुके हैं और ये कीमत इतनी महंगी कि आम आदमी के बस की बात नहीं है। लेकिन ये संभव हुआ कैसे, वो भी आपको बताते हैं हम इस वीडियो के ज़रिए। साथ ही बताएंगे कि लड़की को ये बीमारी कैसे हुई और इसका पता कैसे चला। लेकिन उससे पहले जानिए इस बीमारी के बारे में। दरअसल ये बीमारी बेहद ही रेयर है। ये एक अनुवांशिक रोग है जो ग्लूकोसेरिब्रोसाइडेज एंजाइम की कमी से होता है। इस बीमारी के तीन टाइप होते हैं। सबसे पहले जानिए Gaucher type 1 बीमारी के बारे में। टाइप 1, इस बीमारी में जिगर और तिल्ली बढ़ जाती है, हड्डी में दर्द और हड्डियों में फ्रैक्चर और कई बार फेफड़े और किडनी की समस्या होती है और ये बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है। इसमें पेट पत्थर की तरह सख्त हो जाता है। और अब जानिए कि Gaucher type 2 beemari kya hai। टाइप 2 यह ज़्यादातर बच्चों को होता है। इस बीमारी में ब्रेन में असर पड़ता है और मानसिक स्थिति बिगड़ जाती है। और अब Gaucher type 3 बीमारी के बारे में जान लीजिए। टाइप 3 हार्ट और तिल्ली को धीरे-धीरे प्रभावित करता है। सामान्यतः ये बच्चे और किशोर अवस्था में शुरू होता है। इसमें दिल कमज़ोर हो जाता है। बताते चले कि इस बीमारी के लिए फ़िलहाल कोई सटीक इलाज नहीं है। इंजेक्शन से मरीज को स्थिर रखा जा सकता है। टाइप 1 और टाइप 3 के लिए दवा और एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी प्रभावी मानी जाती है। अब आपको बताते हैं कि बिलासपुर में रहने वाली एक 15 साल की लड़की को ये बीमारी कैसे हुई और इसका पता कैसे चला। दरअसल इसकी जानकारी देते हुए लड़की के पिता ने बताया कि उनकी बेटी उस समय 15 साल की थी जब अचानक एक दिन उनकी बेटी ने बताया उसका पेट सख्त हो गया है। वह काफ़ी दिन से कड़ापन महसूस कर रही थी, लेकिन पेट की खराबी सोचकर नहीं बताया। लड़की के परिजनों ने भी यही सोचा और एक दो दिन कुछ दवाइयाँ दी, पर इसी बीच लड़की की दिमागी हालत बिगड़ने का एहसास हुआ और वह असामान्य हरकतें करने लगी। उसके सोचने समझने की शक्ति कम होती गई, जिसके बाद लड़की के परिजन घबरा गए और उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां 3-4 बड़े डॉक्टरों को दिखाया गया, लेकिन डॉक्टर भी कुछ समझ नहीं सके। जिसके बाद लड़की के परिजन अपनी बेटी को एक बड़े अस्पताल में ले गए, जहां 3-4 दिन जांच के बाद पता चला कि उनकी बेटी को Gaucher type 1 बीमारी है। डॉक्टरों ने बताया कि ये बीमारी काफ़ी रेयर बीमारी है। डॉक्टर भी बीमारी की पहचान के बाद हैरान रह गए। बच्ची के पिता के मुताबिक डॉक्टरों ने बच्ची के इलाज का इतना खर्च बताया कि पैरों तले ज़मीन खिसक गई और पूरा परिवार गम में डूब गया। वहीं लड़की के परिजनों की हालत देखते हुए कुछ डॉक्टरों ने बताया कि यहाँ कुछ एनजीओ और कंपनियाँ इस तरह की बीमारियों के इलाज में मदद करती है और अमेरिका की कुछ कंपनियाँ इस बीमारी के लिए इंजेक्शन फ्री में उपलब्ध करवाती हैं।
डॉक्टरों ने ही बच्ची की मेडिकल रिपोर्ट अमेरिका भेजी और पूरा परीक्षण करने के बाद कंपनी बच्ची के इलाज के लिए मदद करने को राज़ी हो गई। और दो साल से ये कंपनी हर पंद्रह दिन में बच्ची के लिए इंजेक्शन भेजती है, जिसकी कीमत 10 लाख रुपए है। लड़की के पिता ने बताया कि एक महीने में उनकी बेटी को 20 लाख रुपए के इंजेक्शन लग रहे हैं। साल में अब तक 48 इंजेक्शन लग चुके हैं। शुरुआती दिनों में लड़की को दिल्ली में ही इंजेक्शन लगे, उसके बाद डॉक्टरों ने एड्रेस रायपुर का करवा दिया और अब रायपुर के एक बड़े अस्पताल में हर महीने लड़की को दो इंजेक्शन लगते हैं। लड़की के पिता ने आगे बताया कि इलाज के बाद उनकी बेटी ठीक होने लगी, उसका मानसिक और शारीरिक विकास भी होने लगा। वहीं डॉक्टरों ने बताया कि प्रदेश में Gaucher टाइप वन बीमारी का यह पहला केस है। खैर दोस्तों, हम और हमारी टीम यही दुआ करती है कि ये लड़की जल्द से जल्द ठीक हो जाए और अगर आप भी लड़की को दुआएं देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।